नमस्कार, आप सभी का बेहद स्वागत है C I E T N C R T के लाइव फोन इन इंटरैक्टिव कार्यक्रम में। मैं हूं तन्वी खुराना और आप इस वक्त हमें देख सकते हैं ई विद्या चैनल नंबर 9 पर। नवी कक्षा के सभी छात्र हमारे इस कार्यक्रम का हिस्सा बन सकते हैं, भाग ले सकते हैं। सोशल साइंस का ये कार्यक्रम है जहां हम बातचीत करने वाले हैं The French Revolution के बारे में, यानी कि फ्रांसीसी क्रांति के बारे में। अगर आपके पास कोई सवाल है, कुछ पूछना चाहते हैं तो आप हमें फ़ोन कीजिएगा। नंबर है 8800440559। अगर आप ईमेल के माध्यम से अपने सवाल हम तक पहुंचाना चाहें तो ईमेल आईडी होगा D T H dot class nine at the rate C I E T dot N I C dot I N. इसके अलावा इस वक्त आप हमें देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर भी, जो कि है N C E R T P M E Vidya channel number 9। तो उसके लाइव चैट बॉक्स में भी अगर आप अपने सवाल लिखें तो हम तक पहुंच जाएंगे। चलिए आपका परिचय करवाएंगे हमारे आज के मेहमान से। हमारे साथ है डॉक्टर साईनाथ कबाड़े। स्वागत है सर आपका।
Sir.
सर हैं assistant professor, department of education in social sciences, N C E R T, New Delhi से। और, अ, सर से हमें बहुत सारी जानकारी चाहिए फ्रेंच रेवोल्यूशन के बारे में। तो चलिए बातचीत शुरू करते हैं। और सबसे पहले जब हम किसी भी रेवोल्यूशन की बात करते हैं तो हम उसकी, अ, तारीख जानना चाहते हैं कि सर वो किस वर्ष में शुरू हुआ था, कब की बात कर रहे हैं हम, बताना चाहेंगे?
यस, thank you madam. जो फ्रांसीसी क्रांति के बारे में हम जानना चाह रहे हैं वो उसकी एक क्रांति की जो डेट है 5 मई सेवनटीन नाइन्टी नाइन में ये क्रांति हुई थी। और ये फ्रांसीसी क्रांति जो है वो कक्षा 9 में, जिसका अध्याय फर्स्ट है, उसमें ये क्रांति के बारे में हमें जानकारी दी है। उसके साथ साथ रूस की क्रांति के बारे में भी इस अध्याय के सेकंड भाग में जानकारी दी गई है। इस सत्र में हम फ्रांसीसी क्रांति के बारे में जानेंगे, फ्रांस क्रांति क्या थी और उसका महत्व क्या है और इतिहास में उसका प्रभाव कैसे रहा। तो हम फ्रांस की क्रांति को जानते हैं मुक्ति, स्वतंत्रता और समानता, ये मूल्य उसने दिया, इसके कारण हम उसको जानते हैं। फ्रांस क्रांति जो ये अध्याय है उसका जो पाठ परिचय दिया गया है उसके बारे में जानेंगे, उससे हम पाठ समझने में वो आसान बनेगा।
जो कि फ्रांसीसी क्रांति अठारहवीं सदी के उत्तरार्ध में फ्रांसीसी समाज, ये समाज कैसा था, अठारहवीं सदी की जो परिस्थितियाँ थी वो कैसी थी, जो कि ये फ्रांस क्रांति बनने के कारण को दर्शाती है। जैसे जीने का संघर्ष, जीविका का संकट कैसे उत्पन्न होता है, उभरते मध्य वर्ग ने विशेष अधिकारों को अंत की कल्पना की और बाद में क्रांति की शुरुआत फ्रांस संवैधानिक राजतंत्र बन गया, राजनीतिक प्रतीकों के मायने और फ्रांस में राजतंत्र का उन्मूलन और गणतंत्र की स्थापना, आतंक का राज, डायरेक्टरी शासित फ्रांस, क्या महिलाओं के लिए भी क्रांति हुई, दास प्रथा का उन्मूलन और क्रांति और रोजाना की जिंदगी। इस तरह से पाठ का एक जो इतिहास का जो सफ़र है वो इस अध्याय में दिया गया है, जिससे हम ये फ्रांस की जो क्रांति है वो समझ सकते हैं। और फ्रांस की क्रांति समझने के पहले फ्रांस में जो समाज था, सामाजिक व्यवस्था थी, उसके बारे में जानना बहुत महत्वपूर्ण है। इसी आधार पर हम जो फ्रांस की फ्रांस की क्रांति हुई, फ्रांस में समाज में जो उच्च कुलीन वर्ग के विरोध में या वहाँ पे जो दमनकारी शासन था उसके विरोध में जो समाज ने एक संघर्ष किया उसके बारे में हम सहजता से जान सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि एक स्टेप बाय स्टेप एक समाज का एक व्यवस्था की गई है। जैसे कि सबसे प्रथम प्रथम स्टेट जिसमें पादरी वर्ग था, द्वितीय स्टेट में कुलीन वर्ग था, तृतीय स्टेट में बड़े व्यवसायी, व्यापारी, अदालती, कर्मचारी, वकील आदि इनका समावेश किया जाता था। उसके बाद किसान और कारीगर, उसके बारे में आ, हमें जानकारी वहाँ मिलती है। छोटे किसान, भूमिहीन मजदूर और नौकर, ये सबसे निचले आ, स्टेट में हमें दिखाई देता है। पादरी वर्ग क्या है, जो कि एक क्रिश्चियन चर्च की व्यवस्था जो थी उसमें अलग-अलग कार्य करने वाले ये पादरी वर्ग थे और ये उस उनके हाथ में एक चर्च की व्यवस्था दी गई थी। द्वितीय स्टेट में कुलीन वर्ग था जिसे हम शासनकर्ता बोल सकते हैं। तो तृतीय वर्ग में बड़े व्यवसायी, व्यापारी, अदालती, कर्मचारी, वकील इनका समावेश किया जाता था। और सबसे महत्वपूर्ण जिसका दमन ज़्यादा होने लगा था, जिसमें किसान, कारीगर, छोटे किसान, भूमिहीन मजदूर और नौकर, ये यहाँ पे हम इस तरह से व्यवस्था, सामाजिक व्यवस्था यहाँ थी, ये हम समझ सकते हैं। फिर बाद में मकड़ा और मक्खी की एक अनाम उत्कीर्ण चित्र हमें पाठ में देखने को मिलता है, जिससे यहाँ पे जो कुलीन वर्ग है किस तरह से एक सामान्य वर्ग का शोषण करता था, इसको जानने का, जानने के लिए, समझने के लिए एक चित्र दिखाया गया है, जो कि एक सामान्य वर्ग जो व्यवस्था थी, जो कर देना था उसको, वो देने के लिए अनाज, धान्य और धन देने के लिए वहाँ आया है। लेकिन जो कुलीन वर्ग है वो जितना अधिक मात्रा में ये मिल सकता है इसके लिए लालायित है, और उसके बाद भी उन्होंने सामने जो देने वाला व्यक्ति है, वर्ग है, उसको नीचा या दुय्यम दिखाने का वहाँ पे प्रयत्न किया है, जो कि वो उस व्यक्ति के तरफ देखता ही नहीं है, लेकिन उससे प्राप्त कर या जो भी धन या खेती से जो भी प्राप्त है वो लेने के लिए मात्र यहाँ तैयार दिखता है। टेनिस कोर्ट में जो शपथ हुई है उसका भी एक चित्र पाठ में दिया गया है, जिसमें हम टेनिस कोर्ट में जो एक संविधान की घोषणा हुई, फ्रांस के जो मूल्य है उसके बारे में एक अभिभाषण हुआ, सभी वर्ग के लोग एकत्रित आकर उनके अधिकारों का, उनके जो भी कर्तव्य है इसके बारे में उन्होंने वहाँ पे घोषणा की दिखाई देती है, और उन्होंने उसके साथ शपथ भी ली कि उसका हम अनुसरण करेंगे। पुरुष व नागरिक अधिकार घोषणा 1790 का भी एक चित्र है, जिसमें हम देखते हैं कि फ्रेंच के लिए, फ्रांस के राष्ट्र के लिए एक घोषणा पत्र और उनके नागरिक के अधिकार के लिए एक घोषणा पत्र, ऐसे दो तरफा एक हमें एक बोर्ड दिखता है जिसमें कुछ हमें कंटेंट दिखाई देते हैं। एक लिबर्टी जो कि स्वतंत्रता का प्रतीक माना गया, उसका भी एक चित्र हमें पाठ में दिखाया गया जो कि फ्रेंच क्रांति के लिए एक महत्वपूर्ण था। क्लासिक की मंडप उत्सव का आयोजन के बारे में भी एक चित्र दिखाया गया है, जो कि एक फ्रांस के जो क्रांति के बाद एक उत्सव का आयोजन हुआ, उसमें उन्होंने एक अपने संस्कृति का, संस्कृति को प्रोत्साहित किया, ये दिखाने का एक चित्र हमें यहाँ दिखाई देता है। पेरिस की औरतें, पेरिस की औरतों ने भी इस क्रांति में योगदान दिया और इस चित्र में हमें वो दिखाई देता है। दास मुक्ति का भी एक चित्र हमें यहाँ दिखाई देता है, जिसमें दासों को कपड़े और उनकी जो ज़रूरतमंद चीज़ है उनको दिया जा रहा है, ऐसा एक चित्र यहाँ दिया गया है और उनको दास प्रथा से मुक्त किया गया, इसका एक संदेश देने वाला ये चित्र हमें दिखाई देता है। और ओलंप दे गुज जो कि महिला है जिन्होंने फ्रांस क्रांति में एक महत्वपूर्ण योगदान दिया और उन्होंने महिलाओं को प्रोत्साहित भी किया, एकत्रित किया और फ्रांस क्रांति में योगदान देने के लिए उन्होंने उनको एक प्रेरित किया, ऐसा हमें दिखाई देता है। नेपोलियन बोनापार्ट ने हम देखते हैं कि फ्रांस के क्रांति के बाद उसका विस्तार होने में एक महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण योगदान उन्होंने दिया। नेपोलियन बोनापार्ट ने फिर फ्रांस को एक दिशा दिया और मार्गदर्शन दिया, जिसके कारण फ्रांस को भविष्य में एक महत्वपूर्ण राष्ट्र बनने के लिए उसका योग्य योगदान हमें दिखाई देता है। इस तरह से हम जो चित्रकारी है, चित्र है, उसके आधार पर हम फ्रांस के बारे में यहाँ जान सकते हैं। और हम देखते हैं कि फ्रांस के जो महत्वपूर्ण जो घटनाएँ हैं, जिसमें हम हमें यहाँ जानना ज़रूरी है कि फ्रांस की परिस्थिति क्या थी, जो कि सर्वप्रथम जो एक क्रांति निर्माण होने के लिए या क्रांति होने के लिए समाज में जो कारण बने, समाज की एक स्थिति बने, वो जानना ज़रूरी है। जैसे कि हम यहाँ देखते हैं कि समाज में आ, कुछ परिस्थितियाँ ऐसी थी कि वहाँ सामान्य वर्ग का शोषण बढ़ा। जैसे कि लुई जो फ्रांस का राज्य करता था, लुई सिक्सटीन, उन्होंने जो नीतियाँ, दमनकारी नीतियाँ वहाँ पे सामान्य वर्ग पर लादी थी, उसका एक विरोध समाज में आगे आया दिखाई देता है। जो कर व्यवस्था थी उसमें एक बढ़ोतरी की गई थी, इसके कारण समाज में एक उसके विरोध में रोष बढ़ गया था। उसी स्थिति में जो किसानों की व्यवस्था थी, जो कि किसान जो भी अपने खेती में जो उत्पाद लेते थे, वो निसर्गतः के कुछ कारणों के कारण वो नाश होने लगे थे और उससे उत्पाद बढ़ा नहीं था। और इस सारे सिचुए परिस्थितियों के बाद भी वहाँ की शासन नीतियाँ उनसे ज़्यादा से ज़्यादा महसूल या कर लेने के लिए उन्होंने एक व्यवस्था लगाई और दमन करते हुए, शोषण करते हुए वह कर और महसूल लेना उन्होंने शुरू कर दिया था। और इसके विरोध में फ्रांसीसियों ने क्रांति की ऐसा दिखाई देता है।
जी सर, जो फ्रांसीसी क्रांति है उसे पढ़ना बच्चों के लिए क्यों ज़रूरी है, क्यों खास है वो?
हाँ, फ्रांस क्रांति में हम देखते हैं कि मानवीय अधिकार, मानव के मुक्ति के लिए और स्वतंत्रता के लिए और समानता के लिए यह संघर्ष हुआ है।
हम्म।
तो मानव सभ्यता को या मानवीय जीवन में इस सारे मूल्यों की आवश्यकता है। मानव जन्मतः स्वतंत्र है, अधिकारपूर्ण है, इसकी रक्षा करना या होना जरूरी है और इसी रक्षा के लिए ये क्रांति हुई दिखाई देती है। और हम ये छात्रों को मालूम होना चाहिए, इसके बारे में जानकारी मिलनी चाहिए, प्राप्त होनी चाहिए। इसके लिए हम ये फ्रांस क्रांति पढ़ते हैं, इसके इतिहास के बारे में जानते हैं। इसका भारतीय इतिहास पे भी बहुत प्रभाव रहा। भारतीय इतिहास या भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन जब हम पढ़ते हैं तब बहुत सारी बहुत सारे क्रांतिकारियों पर भी, विचारों पर भी फ्रांस क्रांति का प्रभाव दिखाई देता है। बहुत सारे सुधारकों के विचारों पे भी हम देखते हैं कि फ्रांस के इन क्रांति का, विचार का, मूल्यों का प्रभाव रहा। जैसे कि राजा राम मोहन रॉय, उन्होंने जो भी भारतीय समाज में एक मानवता का दमन हो रहा था, उनके अधिकारों का दमन हो रहा था, उसके विरोध में जो सुधारणा की, तो उसका, उसके लिए प्रेरणा उनको आ, हम देखते हैं कि फ्रांस के इस क्रांति से आ, उनको मिली थी। और उसके बाद जो ब्रिटिशों के नीतियों के विरोध में जो सामाजिक स्वतंत्रता आंदोलन करने वाले जो स्वतंत्र सेनानी थे, उन्होंने भी फ्रांस क्रांति से प्रेरणा ली दिखाई देती है। इसलिए ये इतिहास फ्रांस क्रांति महत्वपूर्ण है।
जी सर, आपने अभी बताया कि पेरिस की महिलाओं ने भी योगदान दिया था, क्या आप बताना चाहेंगे कि किस प्रकार उन्होंने योगदान किया था, आ, क्या था उनका भाग?
हाँ, तो अ, हम जब इस पाठ को पढ़ते हैं, इसमें महिलाओं के योगदान के बारे में भी यहाँ पूरा पैराग्राफ दिया है। इस चित्र से हम महिलाओं के योगदान के बारे में जान सकते हैं। इस चित्र में ऐसे जो दिखाई दिया गया है उसके आधार पर भी हम बहुत सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। महिलाएं इस क्रांति में योगदान देती है, उन्होंने अलग-अलग शस्त्र हाथ में रखे हैं और एक महिला जो है वो आगे बढ़ती हुई दिखाई यहाँ देता है और उनके हाथ में एक न्याय का भी एक सिंबल दिखाई हमें देता है, जो कि तराजू हम देखते हैं, न्याय और अधिकार, समानता, इसका एक चिन्हांकित, एक सिंबॉलिक वहाँ चित्र दिखाई हमें देता है। जैसे कि फ्रांस में हम देखते हैं कि अलग अलग स्तर की महिलाएँ थी, जो कि सामान्य वर्ग की किसान थी, कारीगर थी, वैश्याएँ थी और अलग अलग सेवाएँ देने वाली महिलाएँ थी। ये सारे महिलाएँ सामान्य होकर भी उन्होंने अपने इस राष्ट्र के लिए, राष्ट्र के मानव ये स्वतंत्रता के लिए, समानता के लिए योगदान देना यह समझ लिया था और उन्होंने इस क्रांति में पूरा योगदान दिया और उन्होंने जो दमनकारी शासन था उसके खिलाफ वो वहाँ पे संघर्ष करती दिखाई देती है। जो मानव महिला जो अलग अलग स्तरों से, वर्ग से जो आई थी, उनको ओलंप दे गुज इन्होंने एकत्रित किया था। उन्होंने अपने अधिकार, हक के लिए उन्होंने उनको प्रेरणा दी थी। स्त्री या महिला जन्मतः पुरुषों के समान और उनके जैसा ही अधिकार प्राप्त कर सकती है, ऐसा उन्होंने उनको मार्ग मार्गदर्शन किया था। महिलाएँ संपत्ति का अधिकार रख सकती है, महिला धार्मिक अधिकार रख सकती है, सामाजिक अधिकार रख सकती है, राजनीतिक अधिकार रख सकती है। उसके साथ जो उन पर हो रहे अत्याचार उसके विरोध में भी अधिकार रख सकते हैं, रख सकती है, उसके खिलाफ लड़ सकती है, उसमें वो पूरी क्षमता है। इसकी उस महिलाओं को उसका एक अनुभव दिया और उनमें जो शक्तियाँ थी वो शक्तियों के बारे में उसको परिचित किया। इस कारण वहाँ की महिला इस क्रांति में योगदान देते दिखाई देती है। इस आधार पर हम देखते हैं कि फ्रांस के क्रांति में महिलाओं ने भी पूरी जोर शोर से एक योगदान दिया है।
जी सर, आपने अभी बताया था दास मुक्ति के बारे में, जो दास थे उन्हें भी मुक्ति मिली थी, तो ये जो दास प्रथा थी उसके बारे में थोड़ा सा और संक्षेप में बताना चाहेंगे?
हाँ, तो दास प्रथा जो है एक मानवता के लिए बहुत ही काला इतिहास है।
हम्म।
अमानवीय प्रथा इसको हम बोल सकते हैं, जो कि मानव को गुलाम बनाना, उसके अधिकार का दमन करना, उसका अपने स्वार्थ के लिए, अपने खेती के काम के लिए, अपने घर के जो भी कामकाज है उसके लिए उसका पूरे असंवेदनशीलता से इस्तेमाल करना, यह दास प्रथा है, जो कि यूरोपियन राष्ट्र थे उन्होंने जो एक उपनिवेशवाद वहाँ पे फैला था, उपनिवेशवाद सामने आए, साम्राज्यवाद जो वहाँ पे संस्कृति बढ़ी थी, उसमें उन्होंने एक अफ्रीका या अमेरिका के जो भी वहाँ के लोग थे उनको उन्होंने गुलाम बनाया। वर्ण के आधार पर भी उनको गुलाम बनाया। जो काले थे, जैसे कि अफ्रीका के लोग जो वर्ण में काले थे, उनको उस कारण गुलाम बनाया और उनको अपने अलग-अलग कामकाजों में उनको उनका शोषण किया दिखाई देता है। गुलाम व्यवस्था जो थी बहुत अमानवीय थी। उसके बहुत सारे उदाहरण हमें इतिहास जब पढ़ते हैं उसकी, तब हमें उसके उदाहरण प्राप्त होते हैं। यहाँ पे निग्रो की एक व्याख्या भी दी गई है, जो कि अफ्रीका के जो गुलाम थे उनके लिए ये शब्द प्रयोग होता था, जो कि एक नकारार्थी शब्द है, जो कि आज उसका उपयोग नहीं किया जाता। लेकिन निग्रो यह शब्द से उनको परिचित परिचय किया जाता था और उनको बेचा या खरीदा जाता था। उनको फिर अपने खेती पे या अपने जो भी व्यवसाय है और घर के जो भी कामकाज है उसमें उसका उनका इस्तेमाल हुआ जाता था। एक पूरे जानवर से भी उनके उनकी जो स्थिति थी वो बहुत गंभीरपूर्ण थी। उन पे बहुत सारे उनके पूरे अधिकारों का हनन यहाँ किया दिखाई देता था। इस फ्रांस क्रांति में दास मुक्ति भी आगे आई। उन्होंने दास प्रथा को भी नष्ट किया, दासों को स्वतंत्रता दी, दासों को समानता दी, दास प्रथा से मुक्त किया। ये भी एक फ्रेंच फ्रांस क्रांति का महत्वपूर्ण योगदान हमारे लिए है, ऐसा दिखाई देता है।
बिल्कुल सर, फ्रांसीसी क्रांति के बारे में आपने हमें इतनी सारी जानकारी दी, चाहे वो महिलाओं का योगदान हो, चाहे वो जो आपने दास प्रथा के बारे में बताया, वो भी सब कुछ बेहद महत्वपूर्ण है। हम आपके आपको धन्यवाद करना चाहेंगे इस सभी जानकारी के लिए। धन्यवाद सभी दर्शकों का भी हमारे साथ जुड़ने के लिए और आशा करते हैं आपको ये पूरा कार्यक्रम पसंद आया होगा। आज हमने बातचीत की फ्रेंच रेवोल्यूशन यानी कि फ्रांसीसी क्रांति के बारे में और कक्षा नौ के सभी छात्र हमारे साथ जुड़ सकते थे और आपने ये कार्यक्रम देखा हमारे ई विद्या चैनल नंबर नौ पर। इसी के साथ अगला जो कार्यक्रम है वो भी नवी कक्षा के सभी बच्चों के लिए है, मैथ्स का कार्यक्रम है, जहां आप सभी थोड़ी देर में पढ़ेंगे हिरोन्स फॉर्मूला भाग एक। तो इसका भाग एक ज़रूर देखिएगा और कोई भी सवाल हो इससे जुड़ा तो हम तक ज़रूर पहुंचाइएगा। अभी के लिए हम अपना ये कार्यक्रम यहीं समाप्त करते हैं। आप ई विद्या चैनल्स देखते रहिए, बहुत सारे कार्यक्रम हैं अभी हमारे पास आप सभी के लिए। तो कोई सवाल हो तो भी हम तक ज़रूर पहुंचाइएगा। मैं हूं तन्वी खुराना, आप सभी से इजाज़त मांगूंगी। आशा है आपका दिन अच्छा जाए। नमस्कार।